Facebook par mojud sbhi mahilaye ek baar yeh kahani ज़रूर पढ़ें। सलोनी ने आज कई दिनों के बाद facebook खोला था। एग्ज़ाम के कारण उसने अपने स्मार्टफोन से दूरी बना ली थी। Facebook ओपन हुआ तो उसने देखा कि 35 से 40 फ्रेंड रिक्वेस्ट पेंडिंग पड़ी थी। उसने एक सरसरी निगाह से सबको देखना शुरू कर दिया। तभी उसकी नज़र एक लड़के की रिक्वेस्ट पर ठहर गई। उसका नाम राज शर्मा था। भला का स्मार्ट और हैंडसम दिख रहा था। अपनी डीपी में सलोनी ने जिज्ञासावश उसके बारे में पता करने के लिए उसकी प्रोफाइल खोलकर देखी तो वहाँ पर उसने एक से बढ़कर एक रोमांटिक शेरो शायरी और कविताएं पोस्ट की हुई थी। उन्हें पढ़कर वो इम्प्रेस हुए बिना नहीं रह पाई और फिर उसने राज की रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर ली। अभी उसे राज की रिक्वेस्ट एक्सेप्ट किए हुए कुछ ही देर हुई होगी कि उसके messenger का नोटिफिकेशन के साथ बज उठा। उसने चेक करा तो वो राज का मैसेज था। उसने उसे खोल कर देखा तो उसमें राज ने लिखा था, thank you very much. वो समझ तो गई थी कि वो thanks क्यों कह रहा है, फिर भी उसने मज़े लेने के लिए उसने रिप्लाई करा, thanks किस लिए? उधर से तुरंत जवाब आया, मेरी रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करने के लिए। सलोनी ने कोई जवाब नहीं दिया, बस एक स्माइली वाला स्टिकर पोस्ट कर दिया और फिर messenger बंद कर दिया। वो नहीं चाहती थी कि एक ही दिन में किसी अनजान से ज़्यादा खुल जाए और फिर वो घर के कामों में व्यस्त हो गई। अगले दिन उसने अपना facebook खोला तो उसे राज के मैसेज नज़र आए। राज ने उसे कई रोमांटिक कविताएं भेज रखी थी। उन्हें पढ़कर उसे बड़ा अच्छा लगा। उसने जवाब में फिर से स्माइली वाला स्टिकर सेंड कर दिया। थोड़ी देर में ही राज का रिप्लाई आ गया। वो उससे उसके हॉबीज़ के बारे में पूछ रहा था। सलोनी ने राज को अपना संक्षिप्त परिचय दे दिया। उसका परिचय जानने के बाद राज ने भी उसे अपने बारे में बताया कि वो एमबीए कर रहा है और जल्दी ही उसकी जॉब लग जाएगी। और फिर इस तरह से दोनों के बीच चैटिंग का सिलसिला चल निकला। सलोनी की राज से दोस्ती हुई अब तक डेढ़ महीना हो चुका था। सलोनी को अब उसके मैसेज का इंतज़ार रहने लगा था। जिस दिन उसकी राज से बात नहीं हो पाती थी उसे लगता जैसे कुछ अधूरापन सा है। राज उसकी ज़िंदगी की आदत बनता जा रहा था। आज रात फिर सलोनी राज से चैटिंग कर रही थी। इधर उधर की बात होने के बाद राज ने सलोनी से कहा, यार हम कब तक यूं ही सिर्फ facebook पर बातें करते रहेंगे? यार मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ, प्लीज़ कल मिलने का प्रोग्राम बनाओ ना। सलोनी खुद भी उससे मिलना चाहती थी और एक तरह से उसने उसके दिल की ही बात कह दी।
लेकिन पता नहीं क्यों वो उससे मिलने से डर रही थी। शायद अनजान होने का डर था। वो सलोनी ने यही बात राज से कह दी। अरे यार, इसलिए तो कह रहा हूँ कि हमें मिलना चाहिए। जब हम मिलेंगे तभी तो एक दूसरे को जानेंगे। राज ने उसे समझाते हुए मिलने की जिद की। अच्छा ठीक है, बोलो कहाँ मिलना है, लेकिन मैं ज़्यादा देर नहीं रुकूंगी वहाँ। सलोनी ने बड़ी मुश्किल से उसे हाँ की। ठीक है, तुम जितनी देर रुकना चाहो रुक जाना, राज ने अपनी खुशी छिपाते हुए उसे कहा। और फिर वो सलोनी को उस जगह जगह के बारे में बताने लगा जहाँ उसे आना था। अगले दिन शाम को छः बजे शहर के कोने में एक सुनसान जगह पर एक पार्क जहाँ पर सिर्फ प्रेमी जोड़े ही जाना पसंद करते थे। शायद एकांत के कारण राज ने सलोनी को वहीं पर बुलाया था। थोड़ी देर बाद ही सलोनी वहां पहुंच गई। राज उसे पार्क के बाहर गेट के पास अपनी कार से पीठ लगा के खड़ा हुआ नजर आ गया। पहली बार उसे सामने से देखकर वो उसे बस देखती ही रह गई और अपनी फ़ोटोज़ से ज़्यादा स्मार्ट और हैंडसम था। सलोनी को अपनी तरफ देखता हुआ देखकर उसने उसे अपने पास आने का इशारा करा। उसके इशारे को समझकर वो उसके पास आ गई और मुस्कुराकर बोली, हाँ आप बोलो, मुझे यहाँ किस लिए बुलाया है? अरे यार, क्या सारी बात यहीं सड़क पर खड़ी खड़ी करोगी? आओ कार में बैठकर बात करते हैं। और फिर राज ने उसे कार में बैठने का इशारा करके कार का पिछला गेट खोल दिया। उसकी बात सुनकर सलोनी मुस्कुराते हुए कार में बैठने के लिए बढ़ी। जैसे ही उसने कार में बैठने के लिए अपना पैर अंदर रखा तो उसे वहाँ पर पहले से ही एक आदमी बैठा हुआ नजर आया। शकल से वो आदमी कहीं से भी शरीफ नज़र नहीं आ रहा था। सलोनी के बढ़ते कदम ठिठक गए। वो पलटकर राज से पूछने ही जा रही थी कि यह कौन है कि तभी उस आदमी ने उसका हाथ पकड़कर अंदर खींच लिया और उसे बाहर से राज ने उसे अंदर धक्का दे दिया। सब कुछ इतनी तेज़ी से हुआ कि वो संभल भी नहीं पाई और फिर अंदर बैठे आदमी ने उसका मुंह कसकर दबा लिया ताकि वो चीख ना पाए और उसके हाथों को रोज राज ने पकड़ लिया। अब वो ना तो हिल सकती थी और ना ही चिल्ला सकती थी। और तभी कार से दूर खड़ा एक आदमी कार में आके ड्राइविंग सीट पर बैठ गया और कार स्टार्ट करके तेज़ी से आगे बढ़ा। पीछे बैठा आदमी जिसने सलोनी का मुंह दबा रखा था, वो हंसते हुए राज से बोला, वाह भाई वाह, मज़ा आ गया, आज तो तुमने तगड़े माल पर हाथ साफ करा है। उसकी बात सुनकर राज मुंह पर मुँह ऊपर उठाकर ठहाके लगा के हंसा और उसे देखकर ऐसा लग रहा था जैसे कोई भेड़िया अपने पंजे में शिकार को दबोच के हंस रहा हो। और वो कार तेज़ी से शहर के बदनाम इलाके जिस्म की मंडी की तरफ दौड़ी जा रही थी। ये सलोनी की कहानी उन लड़कियों को सबक देती है जो social media से अनजान लोगों से दोस्ती कर लेती हैं और अपनी ज़िंदगी गंवा लेती हैं। तो दोस्तों, आज की मेरी कहानी आपको कैसी लगी? इस कहानी के बारे में आपके क्या राय हैं? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर कहानी अच्छी लगी है तो लाइक शेयर ज़रूर करना। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके ही जाना। मिलते हैं किसी एक नई ऐसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।